Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, नया साल शुरू होने में बस कुछ ही दिन बाकी हैं और 1 जनवरी 2024 से देश में कुछ नए नियम लागू होने वाले हैं, जिसमें pension, बीमा, toll tax, SIM card, home loan और मेडिकल क्लेम के लिए भी नए नियम लागू होंगे और और गरीबों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण नियम लागू होने वाला है, जिसमें सरकार की तरफ से गरीबों को बहुत ही बड़ा तोहफा दिया जाएगा। तो इन नियमों को हम स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं और कौन-कौन से नए नियम लागू होंगे और इनका क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा, सब कुछ जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बताते हैं कि क्या-क्या नियम 1 जनवरी से लागू होने वाले हैं। सबसे पहला है health insurance. 1 जनवरी 2024 से health insurance खरीदने से जुड़ा एक नया नियम लागू होने जा रहा है। इसके बाद हेल्थ बीमा खरीदने का पूरा अनुभव ग्राहकों के लिए बदल जाएगा और वे आसानी से पॉलिसी के नियमों एवं शर्तों को समझ पाएंगे। दरअसल insurance regulatory and development authority of India की ओर से 30 अक्टूबर 2023 को एक सर्कुलर निकाला गया था, जिसमें सभी health insurance कंपनियों से कहा गया था कि ग्राहकों को एक कस्टमर इंफॉर्मेशन शीट यानी CIS अनिवार्य रूप से जारी करनी होगी। इसका उद्देश्य यह है कि इससे बेहद आसान शब्दों में ग्राहकों को पॉलिसी के बेसिस फीचर के बारे में बताना है। यानी कि अगर आप कोई भी health insurance प्लान खरीदना चाहते हैं तो इसमें अब आपको CIS सीट मिलेगी, जिसमें बेहद ही आसान तरीके से उस प्लान के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। मेडिकल क्लेम के लिए अस्पताल में एडमिट होना अनिवार्य नहीं है। मेडिकल क्लेम के लिए अस्पताल में एडमिट रहना अनिवार्य नहीं होगा। सरकार नियम बदलने जा रही है। वर्तमान में मेडिकल क्लेम पाने के लिए मरीज को कम से कम 24 घंटे अस्पताल में भर्ती रहना पड़ता है। ऐसा नहीं करने पर बीमा कंपनियां मरीज को क्लेम देने से मना कर देती हैं, लेकिन अस्पताल में इलाज के बाद अब मेडिकल क्लेम से जुड़ा एक अहम नियम सरकार बदलाव करने जा रही है। इसके लिए इरडा से भी बात हो रही है। अब 24 घंटे अस्पताल में भर्ती रहना जरूरी नहीं होगा, फिर भी मेडिकल क्लेम मिल पाएगा। देखिए, अगर आपने इंश्योरेंस किया हुआ है और आप मेडिकल क्लेम करते हैं तो इसके लिए आपको 24 घंटे अस्पताल में भर्ती रहना पड़ता था, लेकिन अब जो नया नियम लागू होगा उसमें आपको 24 घंटे अस्पताल में भर्ती रहना नहीं पड़ेगा।
गरीबों को मुफ्त में मिलेगा घर और bank loan. 2024 में मोदी सरकार शहर में रहने वाले गरीबों तक सरकारी योजनाओं की पहुँच बढ़ाने के लिए कुछ नए नियम प्लान कर रही है, बना रही है। इसमें लोगों को सस्ते घर मुहैया करवाना है, bank loan सस्ता देना और कई योजनाएँ शामिल हैं। देखिए, जो मोदी सरकार है वह गरीब, जो गरीब शहर में रहते हैं उनके लिए कुछ प्लान बना रही है जिसमें उन्हें आसानी से सस्ता घर मुहैया कराया जाएगा और बैंक से सस्ता loan देना, कई सारी योजनाएँ इसमें शामिल है। SIM card खरीदने का नियम, अगर आप किसी भी कंपनी का SIM card खरीदते हैं, जैसे आपका वोडाफोन हो गया, जियो, एयरटेल हो गया, तो आप सावधान होकर सिम खरीदें, क्योंकि अब फर्जी SIM card लेने पर तीन साल तक की जेल और पचास लाख रुपए तक का जुर्माना लगेगा। जो दुकानदार फर्जी सिम देता है उन दुकान वालों पर दस लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा। SIM card बेचने वाले डीलर का पुलिस वेरिफिकेशन भी अनिवार्य होगा। सभी डीलरों को इसमें रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी है। नए नियम के मुताबिक अब आप एक आईडी यानी कि एक आधार कार्ड पर लिमिटेड सिम ही खरीद पाएंगे, ताकि सरकार ऑनलाइन फ्रॉड और मोबाइल फ्रॉड से लोगों को बचा सके। इसके लिए यह नियम 2024 से लागू होगा। यानी कि जो आपका आधार कार्ड है और आप सिम खरीदना चाहते हैं तो उस पर आप लिमिट में ही सिम खरीद पाएंगे। pension से जुड़ा हुआ नियम, 1 जनवरी 2024 से pension से जुड़ा हुआ नियम भी लागू होने वाला है। pension लाभार्थियों को इन नियमों का पालन करना होगा। अगर कोई pension लाभार्थी किसी भी राज्य सरकार के द्वारा दी जाने वाली pension का लाभ लेता है तो उसको अपना ई के वाई सी ज़रूर करवाना होगा। बिना ई के वाई सी के आपको pension नहीं मिलेगी और आपका pension भी बंद कर दिया जाएगा। तो अगर आप pension लेते हैं तो आपको के वाई सी ज़रूर करवाना पड़ेगा, नहीं तो आपका pension बंद हो जाएगा। जीपीएस से कटेगा toll tax. Toll tax FASTag के ज़रिए कटता है। जैसे हम टोल प्लाजा पर पहुंचते हैं, फास्टैग से टोल कट जाता है, लेकिन इसमें एक नुकसान है। आप टोल प्लाजा से अगर पाँच किलोमीटर आगे भी जा रहे हैं फिर भी आपको उस रूट का पूरा toll tax देना पड़ता है। लेकिन यह नया सिस्टम लागू होने के बाद 2024 में जितनी लंबी गाड़ी आपकी हाईवे पर चलेगी उसके अनुसार ही आपको toll tax देना पड़ेगा। प्रति किलोमीटर के हिसाब से जीपीएस सिस्टम के ज़रिए टोल वसूला जाएगा। देखिए साथियों, अगर आप टोल देते हैं, आपके पास गाड़ी है, तो अब जीपीएस के ज़रिए आपका toll tax कटेगा और इसमें यह फ़ायदा होगा कि आपकी जितनी किलोमीटर भी गाड़ी चलेगी उतना ही किलोमीटर आपका toll tax कटेगा। SBI home loan rate का पर ऑफर। भारतीय स्टेट बैंक देश का सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर बैंक है। अब भी बैंक अपने ग्राहकों को 0.7 प्रतिशत की प्रोसेसिंग फीस के साथ 8.40 प्रतिशत सालाना दर से home loan दे रहा है। SBI होम को ले loan को लेकर के फेस्टिव ऑफ़र चल रहा है। इसमें ग्राहकों को home loan पर पैंसठ आधार अंक यानी ज़ीरो पॉइंट पैंसठ फ़ीसदी की छूट दी जा रही है। यह छूट नियमित home loan flexi N R I salary class पर लागू है। आप SBI की छूट का फ़ायदा इकतीस दिसंबर 2023 तक उठा सकते हैं। तो साथियों, यही थे कुछ ज़रूरी नियम जो 2024 में लागू होने वाले हैं एक जनवरी से। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, Comment ज़रूर करिए और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।